2020 में ज्योतिरादित्य सिंधिया की बगावत के चलते मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार चली गई थी, लेकिन इस बार विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने सिंधिया को उनकी गद्दारी का जवाब देने की तैयारी कर ली है। आज सिंधिया के गढ़ ग्वालियर में कांग्रेस की जन आक्रोश रैली हुई, जिसमें कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी और राज्य के सभी दिग्गज नेता मौजूद थे। इस दौरान नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह ने सिंधिया परिवार पर बड़ा हमला बोला। उन्होंने कहा कि ज्योतिरादित्य ने अपनी संपत्ति बचाने के लिए सरकार गिराने का काम किया। सिंधिया परिवार ने गरीबों की जमीन हड़पी है। हमें अब सिंधिया परिवार को सबक सिखाना है। प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी तो हमारी सरकार इसकी जांच कराएगी। इसके बाद कमलनाथ ने भी सिंधिया को सबक सिखाने की अपील करते हुए कहा कि मैं ना तो महाराजा हूं और ना ही मामा हूं, मैं आप सबका भाई हूं। कमलनाथ ने कहा कि भाजपा की 18 साल की सरकार ने आज हर वर्ग को परेशान कर रखा है। शिवराज सिंह चौहान ने एमपी को झूठ की राजधानी बना दिया है। ये सभी से झूठ बोलते हैं, दलितों और महिलाओं से झूठ बोला है। शिवराज ने झूठ का पहाड़ खड़ा कर दिया है। मध्य प्रदेश को घोषणाओं की मशीन बना दिया है। एमपी में ये मशीन डबल स्पीड से चल रही है। हर दिन कई घोषणाएं होती हैं, लेकिन पूरी एक भी नहीं होती। अब बस चार महीने चुनाव में बचे हैं। ये चुनाव मध्य प्रदेश का भविष्य तय करेगा।